नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आपको बता दें कि पंदरा मई के शुब नौ बजेशे जिया दोस्तों यहश में से आपके जुनकाल में बहुत अच्छे बदलाव होने वाले हैं जियां दोस्तों दरशल आपके जानकारे के लिए बता दें कि येश में रविवार का दिन होगा जियां दोस्तों और जोते शास्त में रविवार का दिन भगवान शूरी देव को अरपीत है दोस्तों आपको बता दें कि शूरी देव, शभी देवों के देव में शे एक एशिर देव हैं जो कि अपने भाक्तों के लाशा श्वेंग पूरी करते हैं उनके जून में कुशियां श्वेंग भरते हैं उनके शभी दुखों का अंतर श्वेंग करते हैं और यह रवियार का दिन आपके लिए बहुत ती उद्दम शाबित होने वाली है कि वह दोस्तों ये शुरी देब के शिर्वार्षी करों का गजब दुलब श्युक बनेगा जहां पर बहुत ती शुब और धनियों का रिर्मान होने वाले है धन से जोई शुबिश शुबिश का विनाश करने के लिए शुरी देब को हर रोज शुर्य नमशकार करते हैं उन्हें जलर्पित करते हैं और शुर्देब भी अपने भक्तों की लाज रखते हैं और उन्हें च्छमा कर देते हैं और दोस्तों ये शुबिश में आपके लिए बहुत त्युत्तम श्राविक ह होने वाले हैं आपके शबी फाभ क॥म होने वाले हैं आपके जो जुन से जुड़ी आपकी घलती होने वाली है आपकी जान at us live Alisa वर बड़ी खुश खबरी हैं ऐसमे आपको मिलने वाली है दोश्ष में आप वीडियो को बिल्कुल भी मिश्णा करें और शुरूश लेकर अंद तक जरूर देखें दोस्तों इनमें आप शबी मेहत पुंजाने कारे को जानेंगे किन शमय अंद्राल में आपको किन चित्रों को लेकर शावदान रेन होंगे और किन चित्रों में कारकनिश्य आपको लाप की प्राप्त होगे भगवान शुरीदेव के अश्रूबाष आपके घर के महाल में और पारेविल जुन में क्या किया शुधार होंगी तो दोस्तों आंद तक दिखेगा उसे पहले दोस्तों जो भी एकती वीडियो को लाइक करके कमेर बॉक्स में सच्ची मन से जैर सुरुदेव लिखेगा बुरोजेकार भगवान शुरुदेव का शरे वाश्रबात प्राप करेगा तो दोस्तों जरूर लिखेगा और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्क्राइब करने शौती बेल आइकन को प्रेज करके औल पर स्टेट करने तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों कुछ समय से जिनकारियों के लिए आप प्रयास कर रहे थे दोस्तों यश्मे उनकारियों के पूर्ण होने की उचित समय आ गया है दोस्तों यश्मे आपको अपनी मेहनत का उचित परिणाम भी आशिल होंगे प्रंतु इसके लिए कर्म परधान होना जरूरी है दोस्तों आपको यश्मी अपने उर्जा का भरपूर इस्तिमाल करना चाहिए इसी दोस्तों आप सुभी कारियों को सब्लता पुर्वक करने में सक्चम रहेंगे और अच्छी सब्लताओं को अच्छी काम्याभी को यश्मी हासिट कर वाले इसके प्राद से अगर्वक की स्रावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मी अपने महत्पूर चीजों का आपको विष्यस ध्यान रखना चाहिए विश्यस संवाल रिरे रखना चाहिए में आपको किसी के भी दोवारा श्रयोग नो मिल पाने के विज़र से उदास लिटा का शामना भी करना पर सकता है आपको बता दें कि फिर भी आप खूद के ऊपर विश्वास बनाई रखकर हाथ में बनना आपको यह में सिखना होगा यह आपके लिए बैत रहेंगे और इसक अपने कारियों को यह में आप शंपन कर सकते हैं आवशी मनुम्मतावित आपकी कारियों में आपको श्वलता की प्राप्ति होगी और इसको प्राहन दोसे श्युमें पुराने कुछ नकार्तमक बातें उठने से निकर्ट समंद्यों के शाथ बाद विवाद भी हो सकता है उचित वहस्ताव बनाए रखने के रिए आपको शानती और धहर रखना समस्याओं को सुलधाएगा समस्याओं का हल होगा और इसको प्राहन दोसे श्युमें आपको बतातें कि घर में जो सुधार शमदी उजनाई बन रही थी दोस्तों अभी उनके पर प्रनुल विचार आपको अवश्च करना चाहिए क्योंकि थोड़ा सवी लप्रवाई आपके लिए नुक्षान का कारण बज़ रखता है तो दोस्तों इन पर आपको यश्युमें ध्यान देने की आवश्युक्ता होंगी और इसको प्राहन दोस्तों यश्युमें आपको बदा दे कि घर में हो रहे विबातों की जानकारी बाहर की व्यक्तियों को देने से प्रेश रखें दोस्तों आपकी व्यक्तिकत जीवन के बारे में जरुरत से अधिक बात मित्रों के शाथ मांटने के वज़श्य आपके बारे में उनकी राय यश्युमें गलत बन रही है इसलिए दोस्तों व करने का आपको यह कुछ में पर यहाश करना चाहिए आपको बदा दे कि इसके शूब प्रिणाम आपको हासिल होंगी को सब्सक्राइब पहले कोई कार्य करने से पहले अपना बजट का आपको ध्यान रखना चाहिए तो दोस्तों, आप इनपर ध्यान दें, इनसे आप आर्थिक दिकतों से भच पाएंगे और साथी दोस्तों येश्मिय कारियों पर अधिक सोच बजार करने के बज़ाए आपको शम्य को वर्तना करके उन पर तुरंथ ले लिना चाहिए दोस्तों ये शुमे निकर समंदी से कासुन होने से कुछ मन में परिशानी भी रह सकती है जिसका नकार्तमक परभाव नकार्तमक असर आपके कार छम्ता वह पिर कार परनाली परवी पढ़ेगा और इसका प्राद दोस्तों के आपको बता दें कि दोस्तों आपके सभी मौनोकामना यश्मे पूरी भी होगी अचानक से धनलाप होने की शमावना बन रही है दोस्तों जो भी आप पहले कारी किये थे उनका अच में बड़ा फायदा आपको मिल सकता है वैपार में अच में बहुत बड़ा मुनाफा अच में आपको मिलने वाली है साथित बता दें कि युगाओं को अपने छेतर में असानी से यसकी प्रापते भी होने वाली है और इसको फ्रान दोसे यश में आपको बता दें कि संतान की सिक्चा और फिर केरिया से जमनित चल रहे कि जमस्या का शमधान में मिलने से सुकून वह फिर राहत मिलेगा और आप नेव्यक्तिकत कारियों में ध्यान केंद्रित भी इसे कर पाएंगे घर में धार में कारे बिश शमपन हो रहे है तो योजना भी बनेगी शमाई सुवे संता में भी आपका स्वयोग आतमां के योगदान रहेगा और इसके उपसाथी दोस्तों आपको बता दे कि यश में जो हुआ है कि इस दियाँ ज़्यादा बन रही है अनावश्य खर्शे पर आपको यश में नियंतर रखना चाहिए तो दोस्तों ये शमी वर्तमां शमी में कारशित में जो कारश चल रहे है दोस्तों वेसु चारू रूप से ठीक समय पर संपन हो जाएंगे सिर्फ पत्यदिक मेहनत करने की जर्द होंगी मीडिया तथा कम्पीटर चेत से जुड़े वयशाय में लावदाय की सुदियां बन रही है इनमें आपको अच्छी काम्याभी भी हासिल होंगी नोकरी में टार्गेट पूरा होने से बहुत वापी रधिकारी भी शमी आपसे परसन रहेंगी और आपको कोई अच्छी पतपराप्त की संभावना भी हो रही है और इश्कुप्राण दोसे ये शमी आपके केरिण के लिए जो से महुँगे आपके वयशाय के लिए जो से महुँगे आपको बता दे कि दोस्तों कारेचित में तेदिक वैस्ता बने रहेगी करमचारियों की काम लेते शमी आपको ध्यान रखना चाहिए कि जरासी लपरवाई नुक्सान दे आपके लिए रह सकता है इसले तो जो भी जब भी उनसे आपको काम है तो उनसे अपने महारे पर सहीम रखकर ही उनसे बात करें शला तरिके से ही बात करें इनसे आप उनसे शला भी ले पाएंगे और उनसे समद भी आपका बैत रहेगा नुक्री में भी किसी टार्गेट को पुरा करने से आपका मन समान और आपको तरकी मिलने की सभाणा बन रही है और इसके प्रांद दोस्तों ये श्मी आपकी केरेट के लिए जिसम होंगे आपको बता दे कि वायुशाय में सभी निरले श्वैंग ही ले दूसरों पर आपको अधिक विश्वास में करना और सलाह लेना आपके लिए नुक्सान दायक भी रह सकता है और इसके प्रांद दोस्तों ये श्मी आपके केरेट के लिए जिसम होंगे आपको बता दे कि दोस्तों कारेट चेतर में अधिनस्त करमचैरियों से किसी परकार की बाद बाद की स्तुती भी उत्पन ना होने दे क्योंकि दोस्तों इसका नकार्त मकसर आपके कार्चमता पर पढ़ सकता है और यश्मी मीडिया वा फिर फॉन द्वारा आपको कोई बड़ा ओटर भी मिलने की समान अब बन रही है और इसके प्रांतों से यश्मी अगर आपकी लव लाइफ के लिकर बात करें तो दोस्तों प आपके जिवन साथे के लिए जिसमें होंगे आपके लव लाइफ के लिए जिवन लोगों के शाथ प्रेम जो है माधूरी बना रहेगा प्रेम बनों में गुस्से की विज़ची बहुन तो दूरियां भी आशक्ती है तो आपको यश्मी ध्यान रखने की आवश्यक्ता हों में ज़्यदा हस्तुपेक्च ना करें तदा अपने वाइबार को समीत रखें कुछ समय बच्चों के समस्याओं को सुल्जाने में अवश्य वहिद्द करें दोस्तों इससे उनका मनवल बढ़ेगा तो इस पर जरूर ध्यान दे और इसके प्रांद दो से इसमें आपके लि दोस्तों में मज़ उताब मने देंगी तो इन पर भी ध्यान दे आपके लिए अप्ली बैठरोंगी और इसको अब आपकी स्वास को लोकर बात करें तो स्वास यसमें आपका ठीक रहेगा कभी-कभी उतिदिक ठकान के स्थी रह सकती है तो दोस्तों इंसे आपको बचाव क करना चाहिए काम के सबस्थ आपको आराम ए वि क्रहना चाहिए पर इश्कुप्राण दोस्राइश में आपको बता दे कि वुर्टमान लुकष हुशतिंसे आपको अपने श्बास सम handling सुर्ख्षाह के नेर्मों का पालन भी करना चाहिए यह आपके स्वास के लिए बैतर होंगी और इश्क्रपान दो सुझे आपके स्वास के लिए समय होंगी आपको बता दे कि नकात्रों विचारों के विज़र से भी आपके सिर में दर्द हो सकता है इस तरह बहुत का अपने स्वास का विश्य ध्यान लगे दोसरे यह सभी चीज़ आपके स्वास के लिए बैतर होंगी तो इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखने के आउशक्ता होंगी